जय हिंद साथियों, मैं अली स्वागत करता हूं आपका फिर से आपके अपने YouTube channel short trick by Ali sir में। हम s.d.yadav की नई वाली बुक का सॉल्यूशन कर रहे थे और आज हम चैप्टर करेंगे इसमें सरलीकरण। ठीक है, आइए सरलीकरण स्टार्ट करते हैं। तो देख लीजिए, सरलीकरण स्टार्ट करने से पहले देखना आपको कि जो ये हमारा एक बोर्ड मास का नियम होता है, आप सभी जानते होंगे, B O D M A S, BODMAS. ठीक, बी से जो होता है आपका ये क्या होते हैं, ब्रैकेट होते हैं। ब्रैकेट भी कौन सा, सबसे पहला लाइन ब्रैकेट, फिर छोटा ब्रैकेट, फिर आपका मझला ब्रैकेट और फिर जो होता है आपका बड़ा ब्रैकेट होता है। ये सोल्व करेंगे। उसके बाद ऑफ मतलब का को सोल्व करेंगे। ठीक, उसके बाद डिवाइड मतलब भाग का चिन्ह होता है, इसको सोल्व करेंगे। उसके बाद मल्टीप्लाई को सोल्व करेंगे, गुणा। उसके बाद ऐड मतलब प्लस के चिन्ह को सोल्व करेंगे और उसके बाद सब्सट्रैक्ट मतलब माइनस के चिन्ह को यहाँ सर हम यहाँ से हम सोल्व करेंगे। ठीक है, ठीक, तो ये देख लीजिए आपके सामने सब चीज़ लिख दिया है। वी से क्या है आपका ब्रैकेट है, सबसे पहले लाइन ब्रैकेट, उसके बाद छोटा ब्रैकेट, उसके बाद मझला ब्रैकेट और सबके बाद बड़ा ब्रैकेट। उसके बाद क्या आएगा आपका ऑफ या का, और उसके बाद डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर ऐड, फिर सब्सट्रैक्ट। ये आपके क्या होंगे, आपको इस नियम पे ही सवाल करने हैं। आइए चलते हैं आज के पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल आपका आपके सामने स्क्रीन पर है। सवाल है आपका पाँच पाँच भाग पाँच भाग दस का, पाँच भाग दस का, पाँच भाग दस का दस गुणा चार, दस गुणा चार प्लस चार भाग चार का प्लस चार भाग चार का, और उसके बाद है आपका चार का चार गुणा दस, लंबा सवाल है, चार का चार गुणा दस, चार का चार गुणा दस माइनस दस माइनस चार माइनस चार भाग सोलह गुणा चार भाग सोलह गुणा चार। ये आपका सवाल है और इसे क्या है का सरलीकृत मान ज्ञात कीजिए या मान क्या होगा। अब देख लीजिए क्या मैंने आपके सामने अभी बोर्ड मास लिख दिया और मैंने आपको बताया भाई कि बोर्ड मास क्या होता है हमारा। सबसे पहले ब्रैकेट, फिर ऑफ, फिर डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर ऐड, फिर सब्सट्रैक्ट। तो देख लीजिए सबसे पहले हमें कहाँ पहुंचना, ब्रैकेट पर पहुंचना और देखना क्या छोटा ब्रैकेट, वो सॉरी क्या लाइन ब्रैकेट कहीं पे लगा हुआ है, लाइन ब्रैकेट ऊपर लगा हुआ होता है, किसी पर नहीं है। जब लाइन ब्रैकेट नहीं है हमारा तो उसके बाद किस पर पहुंचते हैं हम, छोटे ब्रैकेट पर। क्या इस पूरे में छोटा ब्रैकेट है कहीं पे? जी हाँ, ये हैगा। तो बस हम इसको ही सोल्व करेंगे और बाकी का सारा ऐसे लिख देंगे। तो पांच भाग दस का, दस का दस गुणा चार प्लस चार भाग चार का चार गुणा दस माइनस, इसे सोल्व कर लीजिए, दस में से चार गए कितना बचा? छः भाग सोलह गुणा चार। अब देख लीजिए क्या था हमारा ब्रैकेट का काम भी खत्म हो गया और कोई हमारे पास ब्रैकेट है नहीं, उसके बाद किस पे चलेंगे हम, का पे चलेंगे। अब जहां जहां का है वहां पे सोल्व करना, तो पांच भाग, अब यहाँ पे का है, का का मतलब होता है गुणा का चिन्ह, तो दस गुणे दस, दस ढाई सौ, यहाँ पे कितना हो गया आपका सौ। अब यहाँ से गुणा चार प्लस चार भाग भाग, देख लीजिए अब ये मैं चार क्यों नहीं लिख रहा, क्योंकि भाग के बाद क्या है यहाँ के का आई है इन दोनों के बीच में, तो का की जगह गुणा का चिन्ह, चार चौक सोलह, ठीक, सोलह गुणा दस माइनस छः भाग सोलह गुणा चार। अब देख लीजिए काका भी हमारे का काम फिनिश हो गया। अब क्या आएगा, हम भाग पे आगे, ठीक, तो ये क्या होगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा पाँच बटा सौ, ठीक, गुणा चार प्लस चार भाग सोलह गुणा दस माइनस छः भाग सोलह गुणा चार, ठीक है, ये है। अब हम यहाँ से देख लीजिए क्या इसको काट लीजिए, चार से काटा चार बार कट गया, ठीक, और ये काटा दो बार, ये काटा तीन बार, ठीक, इसको काटते हैं हम, और क्या ये गुणा में है, जी हाँ ये गुणा में है, ठीक, या पहले इसको काट लीजिए, पाँच चौक बीस और बीस से कटाया कितनी बार, पाँच बार, और इसको काटेंगे हम कितनी बार, आठ बार, या चार से काट दो इसको, चार चौक सोलह, कितना, चार से काटा इसको, चार चौक सोलह बार, और इस चार से दो बार, और इस चार से पाँच बार। तो देख लीजिए यहाँ से मेरा कितना है, एक बटा पाँच, फिर क्या प्लस का चिन्ह है, फिर उसके बाद क्या आया यहाँ से पाँच बटा दो, पाँच बटा दो, फिर माइनस का चिन्ह है, यहाँ से कितना आया तीन बटा दो, ठीक है। अब देख लीजिए मैं इन सब का अगर एलसीएम ले लूँ तो कितना आएगा दस, अब पाँच की गुणा क्या बार गई दो बार, और दो इकन दो, प्लस इस दो की गुणा पाँच बार और पाँच पंजे पच्चीस, माइनस दो की गुणा पाँच बार और पाँच तीन पंद्रह, ठीक है। यहाँ से मैंने पंद्रह पच्चीस में से पंद्रह घटाए तो दस बचे और दो ये, तो कितना हो गया मेरा बारह बटा दस। ये भी आपका आंसर हो सकता है और ये भी आपका आंसर हो सकता है एक पॉइंट दो। तो देखते हैं ऐसा कौन से ऑप्शन में है जो आपका एक पॉइंट दो ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर है आपका बी, ऑप्शन नंबर कौन सा है आपका बी। तो ये सवाल आपके समझ में आया होगा आशा करता हूँ। ऑप्शन नंबर बी था आपका इसका आंसर। देख लीजिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, सवाल को करिए जल्दी से जल्दी। सवाल है आपका दूसरा कि पाँच भाग पाँच भाग पाँच का पाँच, पाँच भाग पाँच का पाँच, पाँच भाग पाँच का पाँच गुणा दो प्लस दो भाग दो गुणा दो प्लस दो भाग दो प्लस दो भाग दो का दो का दो का दो गुणा पाँच गुणा पाँच पाँच माइनस दो, ये आपका पाँच है, पाँच माइनस दो, ठीक। उसके बाद है भाग छः गुणा दो, भाग छः गुणा दो, ठीक है। जल्दी से इसका आंसर निकाल लीजिए आप, ठीक। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या ब्रैकेट देखते हैं कि ब्रैकेट हमारा लाइन ब्रैकेट तो है नहीं, तो हमारा छोटा ब्रैकेट यहाँ है, पहले वहाँ पे पहुँचते हैं। तो पाँच भाग पाँच का पाँच गुणा दो प्लस दो भाग दो का दो गुणा पाँच। अब देख लीजिए यहाँ से, तो पाँच में से हमारे यहाँ पे पाँच के बाद कोई चिन्ह है क्या? जी हाँ, पाँच के बाद माइनस का चिन्ह है, यहाँ पे माइनस का चिन्ह छोड़ गया, ठीक है, माइनस का चिन्ह है, यहाँ से माइनस का चिन्ह लिया हमने, और ये कितना हो गया यहाँ से पाँच में से दो गए तो तीन बचा, तीन, ठीक, भाग छः गुणा दो, ये हो गया। अब देख लीजिए हमारा जो ब्रैकेट के बाद काम होता है वो होता है हमारे काका, तो का पे चलते हैं हम पाँच भाग, यहाँ पर पाँच पंजे पच्चीस आ गया, ठीक है, गुणा दो प्लस दो, दो प्लस दो भाग, अब इनमें भी दो धुनी चार गुणा पाँच माइनस तीन भाग छः गुणा दो। अब देख लीजिए अब किस पे चलते हैं हम, भाग पे चलते हैं, तो यहाँ भी भाग है तो ये पाँच बटा पच्चीस हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये पाँच बटा पच्चीस हो जाएगा, तो ये कितना आएगा मेरा एक बटा पाँच आएगा, एक बटा पाँच गुणा दो प्लस दो, ये भी आपका दो बटे चार हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका एक बटा दो गुणा पाँच माइनस, ये भी आपका तीन है तो ये भी एक बटा दो हो गया और गुणा आपका दो हो गया, ठीक। इस दो से आपका ये दो कट गया और कोई कटने वाला है नहीं, बस इस दो से ये दो कटा आपका, तो ये कितना हो गया दो बटा पाँच प्लस एक, वो सॉरी पाँच है, ये पाँच इधर गुणा लगा लेगा, पाँच इकन पाँच, पाँच बटा दो माइनस ये कितना रह गया आपका एक रह गया, कितना रह गया एक रह गया, या इसको आप एक बटा एक भी लिख सकते हैं, वो आपका मन रहा, ठीक है। अब यहाँ से देख लीजिए इसका एलसीएम मैं फिर कितना लेता हूँ, दस ही लेता हूँ, ठीक। तो पाँच की कितनी बार गई दो बार और दो धुनी चार, ठीक, प्लस दो की कितनी बार गई पाँच बार और पाँच पंजे पच्चीस, ठीक, एक की दस बार गई और दस इकन दस। अब देख लीजिए पच्चीस में से मैंने दस घटा दिए तो कितना बचा पंद्रह, और पंद्रह और चार कितना हो गया उन्नीस, तो ये आ गया मेरा उन्नीस बटा दस। देख लीजिए यही ऑप्शन है क्या, देखते हैं उन्नीस बटा दस, जी हाँ option number A, option number A है इसका उन्नीस बटा दस, ठीक है। आइए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। उन्नीस बटा दस इसका आंसर आ चुका है, ठीक है। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी जरूर करना।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, जो आज का तीसरा सवाल है हमारा, वो सवाल है हमारा पाँच पाँच प्लस तीन भाग पाँच पाँच प्लस तीन भाग पाँच गुणा पाँच गुणा पाँच, ठीक है। उसके बाद है भाग भाग, फिर ब्रैकेट स्टार्ट है आपका, और यह है आपका फिर चार गुणा दो भाग दो, चार गुणा दो भाग, सॉरी चार गुणा चार है, चार गुणा चार भाग चार है ये भी, चार गुणा चार भाग चार गुणा चार भाग चार का, चार का, चार का चार प्लस चार, चार प्लस चार का चार प्लस चार भाग चार गुणा चार भाग चार गुणा चार, फिर ब्रैकेट बंद है आपका, फिर यहाँ पर का है और का के बाद फिर एक ब्रैकेट है आपका तीन भाग तीन भाग छः, तीन भाग छः का तीन, तीन भाग छः का तीन, ये है आपका पूरा सवाल। अब इस सवाल को सॉल्व कीजिए जल्दी से। तो सबसे पहली बात वही है कि हमको ब्रैकेट सॉल्व करने हैं, ये ब्रैकेट सॉल्व करना, ये ब्रैकेट सॉल्व करना और ये ब्रैकेट सॉल्व करना। तो सबसे पहले मैं इस ब्रैकेट को सॉल्व करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं सॉल्व करूँ इस ब्रैकेट को तो पाँच प्लस तीन बटा पाँच, ठीक, गुणा पाँच, इस पाँच से पाँच कट गया, तो ये कितना आ गया पाँच और तीन आठ। अब मैं इस ब्रैकेट को सॉल्व करता हूँ, तो इस ब्रैकेट को जब मैं सॉल्व करूंगा तो यहाँ से कितना आएगा मेरा चार गुणा चार, ठीक है, और भाग में क्या पहुंचेगा चार चौक सोलह, ठीक, और प्लस यहाँ से कितना पहुंचेगा मेरा चार बटा चार गुणा चार, ठीक है। अब देख लीजिए क्या है, ये चार से काट लीजिए चार बार, और फिर चार चौक सोलह से सोलह कट गया, यहाँ से बचा एक, इस चार से ये चार कट गया, तो यहाँ से पूरे का मान कितना आया चार और एक पाँच आ गया। अब इस पूरे का मान निकालते हैं हम, तो ये था हमारा तीन बटा छः ये अट्ठारह, ठीक है, ये आ जाएगा आपका एक बटा छः। अब ये एक बटा छः आ गया, ठीक है। तो यहाँ से कितना बचा मेरा आठ, यहाँ चिन्ह क्या था मेरे पास भाग का, यहाँ से कितना बचा मेरा ए, ये है बचा मेरा चारिकन चार बटा पाँच, और यहाँ चिन्ह किसका है मेरे पास का का है, ये वाला चिन्ह। फिर कितना आया मेरा एक बटा छः। अब इन दोनों की बात होगी पहले, तो आठ तो ऐसे रह गया, भाग का चिन्ह भी ऐसे रह गया। अब ये कितना था चार बटा पाँच और गुणा एक बटा छः, दो से काटा तीन बार, दो से काटा दो बार, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं देखूं तो ये जो मेरा इस पूरे के बात कर रहा हूँ मैं, इसका बस इस हिस्से का, तो ये आ गया दो इकन दो बटे पाँच तीये पंद्रह, ये आ गया, ठीक है। तो ये था आठ, भाग की जगह मैं गुणा का चिन्ह लगाऊं, ठीक, तो फिर मैं क्या करूंगा उल्टे से गुणा, तो ऊपर पंद्रह और बटे में दो, दो से काटा कितनी बार चार बार, और पंद्रह चौक का कितना आ गया साठ आ गया। देखते हैं क्या ऐसा कोई ऑप्शन है, पंद्रह चौक का साठ का कोई ऑप्शन, पंद्रह चौक के साठ का कोई ऑप्शन नहीं जी, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है। सवाल कहाँ पे गलत किया है, कोई भी ऑप्शन नहीं है ऐसा। ठीक, मैं एक बार सवाल चेक करता हूँ। पाँच प्लस तीन भाग पाँच गुणा पाँच, ठीक है, भाग का चिन्ह भाग का चार गुणा चार, चार गुणा चार भाग चार, भाग चार का चार, भाग चार का चार प्लस चार, चार भाग चार गुणा चार का तीन भाग छः, तीन भाग छः का तीन, ठीक है। देख लीजिए कहाँ पे गलत हुआ है ये सवाल मेरा। इसका मान तो पूरे का आठ ही आएगा, इसका मान तो आठ ही आना है, शायद इसके मान में गलती हो सकती है अगर हुई तो कुछ, ठीक है। इसका मान निकालते हैं हम दोबारा से, इसके मान में गलती हो सकती है, ठीक। इसका तो आठ ही आएगा बटे जी पाँच आएगा, गुणा करा पंद्रह, ठीक ठीक, पाँच और तीन आठ, इसका तो आठ आ गया। अगर मैं इसका निकालता हूँ तो इसका निकालूं चार गुणा चार, ठीक, चार और ये चार चौक सोलह, ठीक, प्लस प्लस चार बटा चार गुणा चार, यही तो आता, यही आता, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं इसको काटूं चार चौक, ओहो गलती हो गई, चार चौक सोलह पूरा पूरा कट गया एक बार, और इस चार से चार कट गया तो चार और एक पाँच, इसका मान आता है हमारे का पाँच आता है, और इसका कितना आ गया एक बटा छः, ठीक है। तो आठ भाग पाँच का एक बटा छः, ठीक है। अब पहले इसको हम सोल्व करेंगे, ठीक। तो यहाँ से कितना हो जाएगा हमारा आठ भाग पाँच बटे छः। अब जब आठ गुणा करेंगे इसे तो हमारा उल्टा हो जाएगा, उल्टा कितना हो जाएगा छः बटा पाँच, और आठ छंग कितना हो गया अड़तालीस बटा पाँच, और पाँच से इसे काटा मैंने पाँच नम पैंतालीस और तीन बटा आठ। देख लीजिए इन दोनों में से ही कोई ऑप्शन होगा, इन दोनों में से ही कोई ऑप्शन होगा। ये आठ नहीं है, नीचे पाँच है, ये कितना है पाँच है, ठीक। तो नौ सही तीन बटा पाँच, जी हाँ ऑप्शन नंबर सी है आपका नौ सही तीन बटा पाँच। वो धोखे से यहाँ पे मैंने पाँच नीचे काउंट कर लिया था, पाँच टोटल जुड़ कर आया था, ठीक। तो आंसर कितना आ गया आपका नौ सही तीन बटा पाँच आंसर आ गया। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पर है, जल्दी से करने की कोशिश कीजिए, देख लीजिए। जो अगला सवाल है आपका सवाल नंबर है चार, जी सवाल नंबर चार है आपका तीन गुणा चार का बारह, तीन गुणा चार ब्रैकेट बंद है का बारह, तीन गुणा चार का बारह भाग दो भाग दो ब्रैकेट बंद है आपका, फिर भाग नौ गुणा चार प्लस चार भाग नौ गुणा चार भाग नौ गुणा चार प्लस चार प्लस चार भाग आठ।
भाग आठ प्लस तीन गुणा दो, प्लस तीन गुणा दो का मान ज्ञात कीजिए, प्लस तीन गुणा दो। तो एक बार मैं चेक करता हूँ, तीन गुणा चार का बारह भाग दो, हम्म, भाग नौ गुणा चार प्लस चार भाग आठ, आठ हो गया, प्लस तीन गुणा दो, ठीक है। अब देख लीजिए, कर लीजिए। सबसे पहले हमें ब्रैकेट ही सोल्व करना है, और जब ब्रैकेट के अंदर की बात आ जाए तो सबसे पहले हमें ब्रैकेट के अंदर भी ब्रैकेट देखना, अगर ब्रैकेट नहीं है तो फिर का देखना, तो का कहाँ पे है हमारा, इन दोनों के बीच में। तो कर दीजिए तीन गुणा चार बारह चौक अड़तालीस भाग दो, ठीक, ये हो गया हमारा, ठीक, भाग नौ गुणा चार, चार प्लस है, प्लस चार भाग आठ प्लस तीन गुणा दो, ठीक है। अब फिर इसको सॉल्व कीजिए। यहाँ से मैंने इसको काटा, कितनी बार कट गया ये, चौबीस बार, और चौबीस त्या कितने होते हैं, बहत्तर, सबका मान बहत्तर आ गया। अब देख लीजिए ये क्या मेरा भाग है, इसके बाद में भाग ही तो होगा, तो बहत्तर बटे नौ गुणा चार प्लस चार बटा ये बटे में पहुंच जाएगा आठ प्लस तीन गुणा प्लस तीन है, तीन गुणा दो, ये आ गया। अब नौ से काट दीजिए, नौ अट्ठे बहत्तर, इस चार से काट दीजिए दो बार, तो यहाँ से कितना हो गया आपका आठ चौक बत्तीस, कितना हो गया बत्तीस, प्लस यहाँ से हो गया एक बटा दो, प्लस यहाँ से कितना हो गया आपका तीन धुनी छः। बस अब इसको जोड़ना है, तो बत्तीस और छः कितना हो गया अड़तीस, और आधा साढ़े अड़तीस, देखते हैं क्या ऑप्शन में है साढ़े अड़तीस, अड़तीस बटा दो, अड़तीस ही आएगा, सैंतीस, अड़तीस बटा दो तो कोई नहीं आ रहा है इसमें, कहीं गलती कर ली क्या। ये कितना बार कटा, चौबीस धुनी अड़तालीस, बारह चौक अड़तालीस, ठीक है। यहाँ से काटा मैंने दो से काटा इसको छः बार, और छः चौक चौबीस, और चौबीस तिया बहत्तर, ठीक है, यहाँ भी सही आई गया, चौबीस तिया बहत्तर, ये भाग है तो भाग नौ आई गया, गुणा चार प्लस चार भाग आठ प्लस तीन धुनी छः, ठीक है। ये काटा नौ से काटा कितनी बार, आठ बार, और आठ चौक बत्तीस, ये भी ठीक है, प्लस चार से काटा एक बटा दो, ठीक है, प्लस छः, तो बत्तीस और छः अड़तीस, और अड़तीस देखते हैं, जोड़ के देखो इसको, ठीक है। तो जोड़ के देखा इसको तो ये हो गया हमारा अड़तीस प्लस एक बटा दो, अड़तीस दूनी कितना होता है हमारा, अड़तीस दूनी होता है छिहत्तर, छिहत्तर और एक सतहत्तर बटा दो, ऐसा ऑप्शन तो होगा सतहत्तर बटा दो का। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी है हमारा सतहत्तर बटा दो। ठीक, सतहत्तर बटा दो जो हमारा ऑप्शन नंबर डी है। ठीक, सतहत्तर बटा दो। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पे है, करने की कोशिश कीजिए जल्दी जल्दी। अगला सवाल करिए जल्दी से। अगला सवाल है आपका सवाल नंबर पाँच। तो ये जो आपका पांचवा सवाल है ये है ब्रैकेट स्टार्ट है शुरू से ही और चौबीस, चौबीस प्लस सोलह गुणा पाँच, चौबीस प्लस सोलह गुणा पाँच, चौबीस प्लस सोलह गुणा पाँच माइनस आठ का चार, माइनस आठ का चार ब्रैकेट बंद, आठ का चार भाग चौरासी भाग चौरासी गुणा अड़तालीस भाग चौबीस गुणा अड़तालीस भाग चौबीस, अड़तालीस भाग चौबीस गुणा छः प्लस चार प्लस तीन गुणा छः प्लस चार प्लस तीन। ये आपका सवाल है, जल्दी से कीजिए। तो आइए करते हैं इस सवाल को। सबसे पहला बात है हमारी ब्रैकेट की। ब्रैकेट में भी क्या सोल्व करेंगे हम, का वाला पोर्शन सोल्व। तो यहाँ से लिखते चलिए चौबीस प्लस सोलह गुणा पाँच माइनस आठ चौक बत्तीस। ठीक है, ये मेरा इतना काम था। भाग चौरासी गुणा अड़तालीस भाग चौबीस गुणा छः प्लस चार प्लस तीन। <clears throat> अब देख लीजिए इसमें भी मैं क्या करूँगा, गुणा करूँगा। तो ये सोलह पंजे अस्सी हो गया, ठीक, अस्सी और चौबीस, अस्सी और चौबीस हो गया मेरा ये एक सौ चार माइनस बत्तीस। अगर मैं इसको घटाऊंगा तो यहाँ से मैंने चार में से दो गए तो दो बचे, और यहाँ से चार में से दो गए दो बचे, ठीक, और यहाँ से मेरा हो गया दस, दस में से तीन गया तो सात बचे, ठीक, इतने में ये सात, इसका पूरे का मान आ गया। अब यहाँ से कर लूँ मैं आगे से भाग कितना है यहाँ से, चौरासी गुणा अड़तालीस भाग चौबीस गुणा छः प्लस चार प्लस तीन, ये है। अब देख लीजिए यहाँ से मेरा बहत्तर बटे चौरासी आ गया, ठीक है, गुणा अड़तालीस आ गया भाग चौबीस आ गया, ठीक, गुणा छः आ गया प्लस चार और प्लस तीन प्लस तीन। अब इसको काट दीजिए, ठीक है। ये किससे कट रहा? बारह चौक बारह छंग बारह सत्ते बारह छंग बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, ठीक है। बारह छंग बहत्तर और बारह सत्ते चौरासी, ठीक। और सात छंग बयालीस नहीं कट रहा, छः से काटा छः चौक चौबीस बार, ठीक है। चार से काटा इसको, चार एकन चार, चार दूनी आठ, बारह बार, ठीक। और तो कुछ हमारा कट ही नहीं रहा, ठीक है, ठीक। तो यहाँ से कितना आ गया मेरा, एक था यहाँ से बारह छंग बहत्तर, बहत्तर बटे सात, कितना आ गया है, बारह छंग बहत्तर बटे सात, यह आ गया बहत्तर बटे सात। और फिर क्या है, बहत्तर बटे सात प्लस यहाँ से कितना आ गया, चार तीन सात। अब देख लीजिए सात के नीचे एक मान लिया मैंने, तो एलसीएम ले लिया इनका सात, तो यहाँ से तो मेरा बहत्तर रहा ही, प्लस यहाँ से सात सत्ते उनचास हो रहा गया, इन सबको जोड़ा नौ और दो ग्यारह के का एक हासिल लगा एक, सात चार ग्यारह और एक बारह, एक सौ इक्कीस बटे सात आई गया। क्या ये कटेगा सात से, सात इकन सात, हम्म, बच्चा कितना पाँच, नहीं सात से नहीं कट रहा, कितना एक सौ इक्कीस बटे सात। देखते हैं क्या ऐसा कोई ऑप्शन है। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी आपके सामने है, एक सौ इक्कीस बटे सात, ऑप्शन नंबर सी आपका सही है इस सवाल का, एक सौ इक्कीस बटे सात, ठीक है। तो अगला सवाल आपके सामने स्क्रीन पे है, करने की कोशिश कीजिए जल्दी से जल्दी। सवाल नंबर छः आपके सामने है, छठा सवाल है, यदि ए बराबर, अच्छा इसमें दे रखा है कि ए और बी का मान दे रखा है, ठीक है। तो उसने कह रखा है यदि ए बराबर, ए बराबर उसने दे रखा है आपको आठ भाग चार गुणा आठ भाग चार गुणा आठ भाग चार गुणा ब्रैकेट तीन माइनस एक, तीन माइनस एक प्लस छः गुणा तीन प्लस छः गुणा तीन प्लस छः गुणा तीन भाग दो का तीन भाग दो का तीन, ये दे दिया आपको ए बराबर, ठीक है। और बी बराबर भी दे रखा है इसने यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर लिखता हूँ बी बराबर, तो उसने बी बराबर दे रखा आपको चार भाग आठ, बी बराबर दे रखा उसने चार भाग आठ गुणा दो प्लस सात गुणा दो प्लस सात गुणा दो प्लस सात गुणा तीन गुणा तीन, ठीक। तो वो बूझ गया है कि ए प्लस बी का मान ज्ञात कीजिए, तो उसने पूछा है आपसे ए प्लस बी का मान ज्ञात कीजिए। अब आपको यहाँ से जल्दी से जल्दी ए प्लस बी का मान निकालना है, तो देख लीजिए सबसे पहले मैं ए का मान निकालता हूँ यहाँ से, और सबसे पहले किसे सोल्व करूंगा, ब्रैकेट को। और मैंने अगर ब्रैकेट को इसको सोल्व करके देखा तो दो तीन में से एक गया तो दो बचा, ठीक है। तो आठ भाग चार गुणा यहाँ से दो रह गया, प्लस छः गुणा तीन भाग दो का तीन, ये आ गया। अब उसके बाद क्या करूँगा मैं, का को सोल्व करूँगा, तो आठ भाग चार गुणा दो प्लस छः गुणा तीन भाग, ठीक है, और तीन धुनी छः, ठीक है। उसके बाद क्या भाग वाले पोर्शन को सोल्व करूँगा, तो आठ बटा चार गुणा दो प्लस छः गुणा तीन बटे छः, यही तो आ गया, ठीक है। इस छः से ये छः कट गया, ठीक, और इससे चार से दो बार कट गया, तो ये कितना होगा दो धुनी चार, प्लस यहाँ से कितना हो गया तीन, और चार और तीन को दोनों को जोड़ा तो इसका आंसर कितना आ गया सात। तो ए का मान तो आ गया मेरे का सात। अब मैं निकालता हूँ बी का मान। अब जब बी का मान, क्या बी में इतने ही थे बस खाली? जी हाँ, बी में बस इतने ही थे। तो बी का मान निकालना है तो सबसे पहले भाग देनी। तो जब मैं बी का मान निकालूंगा, मैं इधर ये बी का मान निकाल रहा हूँ यहाँ से, तो चार बटा आठ गुणा दो प्लस सात ये इक्कीस ही कर दो डायरेक्ट, ठीक है। तो यहाँ से चार दूनी आठ, या आठ से आठ कट गया, यहाँ से बचा एक, इक्कीस और एक कितना हो गया बाईस हो गया। अब उसने पूछा ए प्लस बी का मान, तो ए का मान कितना आया मेरे का सात, प्लस बी का मान कितना आया मेरे का बाईस, तो टोटल जोड़े तो कितना हो गया उनतीस हो गया, ट्वेंटी नाइन। देखते हैं क्या कोई ऐसा ऑप्शन है ट्वेंटी नाइन का। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए आपका सही है बिल्कुल, twenty nine, option number A. छठा सवाल था आपका और ऑप्शन नंबर ए हो गया। सातवें सवाल की तरफ चलते हैं। जो आपका सातवां सवाल है वो आपकी स्क्रीन पर है, करने की कोशिश कीजिए। सातवें सवाल को जल्दी से करने की कोशिश कीजिए, जो आपका सातवां सवाल है। सातवां सवाल है आपका छत्तीस भाग आठ, छत्तीस भाग आठ गुणा चार प्लस दो गुणा चार प्लस दो गुणा चार प्लस दो भाग चार माइनस वन भाग चार माइनस एक प्लस पाँच का प्लस पाँच का प्लस पाँच का तीन भाग चार, तीन भाग चार, तीन भाग चार गुणा दो माइनस तीन गुणा दो माइनस तीन ब्रैकेट बंद और फिर आपका माइनस तीन माइनस तीन, इसका मान ज्ञात करना। तो देख लीजिए, चलते हैं। सबसे पहले हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें ब्रैकेट ही सोल्व करना है अपना। तो यहाँ से चलिए छत्तीस भाग आठ गुणा चार प्लस दो भाग चार माइनस एक प्लस पाँच का तीन भाग। अब देख लीजिए, इसे करिए सोल्व। तो पहले गुणा होगी चार दूनी आठ और आठ में से तीन गया तो कितना बचा यहाँ से पाँच माइनस तीन, ये हो गया। अब उसके बाद किसको सोल्व करना, का को सोल्व करना। तो छत्तीस भाग आठ गुणा चार प्लस दो भाग चार माइनस एक प्लस, अब देख लीजिए इन दोनों के बीच में का है तो पाँच तीय कितना हो गया पंद्रह भाग भाग पाँच माइनस तीन। अब फिर भाग वाले पोर्शन को तो छत्तीस बटा आठ गुणा चार, ये हो गया, प्लस दो बटा चार माइनस एक प्लस पंद्रह बटा पाँच गुणा सॉरी माइनस तीन, ये माइनस तीन है। अब देख लीजिए, काट दीजिए, चार से काटा दो बार, दो से काटा अट्ठारह बार, यहाँ से अट्ठारह आ गया, इस दो से काटा दो बार, ठीक, इससे काटा तीन बार। तो देख लीजिए यहाँ से मेरा बच के कितना आया था, यहाँ से आया था अट्ठारह बच के, ठीक, फिर प्लस है, प्लस लगा दिया, इससे काटा एक बटा दो, फिर माइनस एक, और फिर क्या है मेरा प्लस है कितना, तीन है, ठीक, और माइनस कितना है, तीन है, प्लस तीन से माइनस तीन कैंसिल हो गया, ठीक है, प्लस तीन से माइनस तीन कैंसिल हो गया, ठीक। तो अब देख लीजिए इसको जोड़ लीजिए, ठीक, तो यहाँ से कितना हो गया, मैं इसके बटे में एक मान लूँ और इसके बटे में भी एक मान लूँ, तो एलसीएम ले लिया इनका दो, तो ये कितनी बार गई इसकी दो बार, और अट्ठारह दूनी कितना हो गया छत्तीस, प्लस एक माइनस दो, ठीक है, तो छत्तीस और एक सैंतीस हो गया, और सैंतीस में से दो गए तो कितना बचा आपका पैंतीस बचा, और पैंतीस बटा दो देखते हैं क्या कोई ऐसा ऑप्शन है आपका पैंतीस बटा दो, जी हाँ ऑप्शन नंबर सी आपका सही है बिल्कुल, पैंतीस बटा दो। अगले सवाल पर चलते हैं जो हमारा आठवां सवाल है आज का, पैंतीस बटा दो। जो हमारा आठवां सवाल है वो है आपका यदि अंडर रूट, वो सॉरी अंडर रूट कह रहा हूँ, छोटा ब्रैकेट अट्ठाईस भाग चार गुणा सात, अट्ठाईस भाग चार गुणा सात ब्रैकेट बंद, और फिर है प्लस ब्रैकेट चवालीस भाग चार गुणा सात भाग चार गुणा सात, फिर ब्रैकेट बंद, ब्रैकेट बंद, जी हाँ, भाग वो सॉरी माइनस है आपका, और अंदर है बारह गुणा एक्स, ठीक, बराबर दे रखा है उसने आपका अट्ठारह, तो एक्स का मान पूछा है। अब देख लीजिए सबसे पहले इसको सॉल्व कीजिए, चार से काटा चार सत्ते अट्ठाईस और सात सत्ते उनचास, यहाँ से आपका आ गया उनचास प्लस यहाँ से ग्यारह, चार से ग्यारह काटा ग्यारह बार और ग्यारह सत्ते कितना आ गया सतहत्तर, माइनस ये कितना आ गया आपका बारह एक्स बराबर कितना हो गया अट्ठारह। मैं बारह एक्स को इधर ले जाऊँ और अट्ठारह को इधर ले आऊँ, ठीक है, तो देख लीजिए पहले ना जोड़िए, सात और नौ सोलह के का छः हासिल लगा एक, सात चार ग्यारह एक बारह, ठीक है, एक सौ छब्बीस हो गया है, एक सौ छब्बीस, और ये अठारह इधर आएगा किसका हो गया माइनस का, अठारह इधर आएगा किसका हुआ माइनस का हो गया, माइनस अठारह बराबर ये कितना हो गया आपका बारह एक्स। अब ये अठारह घटाए मैंने इसमें से तो ये कितने बचे, सोलह में से आठ गए आठ बचे, जीरो एक सौ आठ बचे, और यहाँ से बचा आपका बारह एक्स। अगर मैं एक्स बराबर पूछूं तो एक सौ आठ ये गुणा में है बारह, तो इसके बटे में पहुंच जाएगा, और बारह नम्मा एक सौ आठ, तो जो हमारा एक्स है उसका मान आ गया नौ। देखते हैं कौन से ऑप्शन में है, जी हाँ ऑप्शन नंबर सी में है नौ, ऑप्शन नंबर सी में आपका आंसर आ गया है नौ। तो दसवें सवाल की तरफ चलते हैं।
देख लीजिए जो हमारा दसवां सवाल है, ओ सॉरी दसवां कहाँ है अभी जी, नवा सवाल है अभी तो हमारे पास जी। नवा सवाल जो है हमारा पॉइंटों में कितना है, सात पॉइंट दो प्लस ब्रैकेट आठ पॉइंट चार भाग जीरो पॉइंट वन टू गुणा जीरो पॉइंट दो, ठीक, ये ब्रैकेट हो गया हमारा। और अगला क्या है, माइनस पाँच गुणा तीन माइनस पाँच गुणा तीन माइनस पाँच गुणा तीन भाग जीरो पॉइंट जीरो पाँच भाग जीरो पॉइंट जीरो पाँच, ये आ गया जीरो पॉइंट जीरो पाँच प्लस तीन, ये भी है। अब इसका आपको मान बताना है, ठीक है, इसका जो है हमें मान बताना है। तो कर लीजिए सबसे पहले क्या हम ब्रैकेट ही सोल्व करेंगे, ठीक है। तो ब्रैकेट सोल्व करते हैं तो सात पॉइंट दो प्लस, अब ब्रैकेट में भी क्या सबसे पहले भाग करनी है, तो जैसे मेरे पास आठ पॉइंट चार बटे कितना आ गया, जीरो पॉइंट वन टू आ गया, ठीक, और गुणा कितना है यहाँ से जीरो पॉइंट टू है, ठीक, यही तो है, ठीक है। अब यहाँ से मैंने पॉइंट हटाया, यहाँ से पॉइंट हटाया, यहाँ एक जीरो बढ़ा दिया, मगर मैं क्या करूँगा यहाँ से पॉइंट हटाऊंगा तो यहाँ दस और इस जीरो से मेरा ये जीरो कट गया, और बारह से काटा सात बार, बारह सत्ते चौरासी, और सात दूनी कितना हो गया, चौदह हो गया। तो मैं अगर यहाँ पे करूँ सात पॉइंट दो प्लस सात दूनी चौदह, ठीक, फिर क्या है माइनस पाँच गुणा तीन भाग zero point zero five plus three. अब देख लीजिए क्या मुझे भाग करनी है, तो seven point two plus plus है plus fourteen minus five into three upon zero point zero five plus three, point हटाया डबल जीरो बढ़ा दिए, पाँच से काटा पाँच छंग तीस साठ बार, ठीक है। अब देख लीजिए साठ बार ये माइनस का है, पहले मैं प्लस प्लस के जोड़ लेता हूँ, तो चौदह और सात इक्कीस पॉइंट दो और ये कितना हो गया मेरा चौबीस पॉइंट दो हो गया, और माइनस कितना है साठ, ठीक है। तो यहाँ से माइनस का आंसर आएगा और वो भी कितना आएगा देख लीजिए। जब भी जोड़ घटा हो आपको परसेंटेज वो सॉरी पॉइंट वाली, तो साठ ऐसा लिख लिया आपने, और चौबीस पॉइंट के नीचे पॉइंट बना लिए, इधर जीरो बढ़ा लो अगर कोई संख्या नहीं है, इधर दो, ठीक है। यहाँ से घटाया तो आठ बचा पॉइंट, यहाँ से नौ में से चार गए तो कितना बचा आपका पाँच गया, यहाँ से पाँच बचे थे, पाँच में से दो गए तीन बचा, तो आपका कितना आया माइनस के पैंतीस पॉइंट आठ, क्या आएगा आपका माइनस के पैंतीस पॉइंट आठ, माइनस के पैंतीस पॉइंट आठ। सवाल कहाँ गलत हुआ है, कहीं तो सवाल गलत हुआ है। खैर।
कहीं, अरे सॉरी, देख लीजिए कहाँ सवाल गलत हुआ। साठ की गुणा पाँच से नहीं लगाई इससे, इस साठ की गुणा पाँच से नहीं लगाई, तो ये कितना हो गया हमारा चौबीस पॉइंट चौबीस पॉइंट दो हो गया, और छः पंजे तीस, ये हो गया माइनस के तीन सौ, ये हो गया हमारा माइनस के तीन सौ। ये गलती थी हमारी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। माइनस के तीन सौ, तो तीन सौ में से घटाना हमें चौबीस पॉइंट, तो तीन सौ और चौबीस पॉइंट यहाँ जीरो कर दो, यहाँ दो था, ठीक। यहाँ से बचा आठ पॉइंट, यहाँ से आपका नौ तो पाँच बचा, यहाँ से नौ तो सात बचा, और दो सौ पिछहत्तर बचा आपका दो सौ पिछहत्तर पॉइंट आठ। क्या ऐसा कोई ऑप्शन है आपका? तो आंसर आ ही जाएगा। जी हाँ, दो सौ पिछहत्तर पॉइंट आठ ऑप्शन नंबर आपका हो गया बी हो गया। कौन सा? बी। चलते हैं अगले सवाल की तरफ, जो आपका दसवां सवाल होगा। दसवां सवाल आपके सामने स्क्रीन पे है, करने की कोशिश कीजिए। कितना है? Three point eight, three point eight minus four point two divide zero point seven into three plus five into two plus five into two plus five into two divide zero point five. ठीक है, ये है इसका मान बताना आपको। तो कर लीजिए, सबसे पहले हमें ब्रैकेट ही सोल्व करना है, तो कितना आ गया तीन पॉइंट आठ, और यहाँ से हम अगर इसको भाग करेंगे तो ये कितना हो जाएगा चार पॉइंट दो, ब्रैकेट में ही कर लीजिए अभी, और जीरो पॉइंट सात गुणा तीन, तो पॉइंट सब तीन पॉइंट कैंसिल हो गया आपका, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल, और सात से काटा छः बार, और छः तिया अट्ठारह, यहाँ से आपका अट्ठारह आ गया। तो मैं इसकी जगह पूरे की अट्ठारह ही लिख दूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होनी चाहिए, अट्ठारह आएगा इसका। अब आपने कई सवाल कर लिए, ऐसे सवालों को तो कर ही दोगे। अट्ठारह प्लस पाँच गुणा दो भाग जीरो पॉइंट फाइव, देख लीजिए मुझे क्या करना है, इसके बाद भाग करना है, तो थ्री पॉइंट एट माइनस अट्ठारह प्लस पाँच गुणा दो बटा जीरो पॉइंट पाँच, ये पॉइंट हटाया तो इधर जीरो, पाँच से काटा कितनी बार, या सॉरी इस पाँच से पाँच काट दीजिए, यहाँ पर हमारा ये बीस बच गया। ठीक है, ये हमारे पास बीस प्लस का है, ये ये कितना है, अब बीस प्लस का है, देख लीजिए क्या है, बीस प्लस तीन पॉइंट आठ माइनस अट्ठारह, बीस में से मैंने अट्ठारह घटाया तो कितना बचा दो, और दो तीन पॉइंट मतलब दो जोड़ा मैंने किसमें को तीन पॉइंट आठ में को, तो ये मेरा कितना हो गया पाँच पॉइंट आठ हो गया। देखते हैं क्या ऐसा कोई ऑप्शन है पाँच पॉइंट आठ का। जी हाँ, ऑप्शन नंबर ए आपका पाँच पॉइंट आठ है, ऑप्शन नंबर ए। वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, ठीक है, तो अगले जो सवाल आएंगे वो मैं नेक्स्ट पार्ट में कंप्लीट करा दूंगा, ठीक।
आज के लिए इतना ही, क्योंकि वीडियो हमारी लंबी हो चुकी है। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगी हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करना, और आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना।